हेलो फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग मैसल देवेश एंड यूर वोचिंग चैनल एक्स्प्लेइन सो गाइस फाइनली एसल द्यू ने अपने एक्ज़ है गाइस गुड मॉर्णिंग इस देवेश वेलकम बैक टू अनदर वेडियो सो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एसल ड्यू ने या फिर बोल सकते हो डेल यूणिवर्सिटि ने सोइल के एडविशनों को स्टार्ट कर दिया नए सेक्शन वाले जो की ट्वेल्थ पास करके बच्चे निकलें और जो एस वेल में एडविशन लेने का वेट कर रहे अब से विडियो आज मैं बना रहूं इसमें आपको मैं पूरा प्रोसेस बताने वालूं कि किस तरह से खरने करना घर बैठे बैठे और किस तरह से पेमेंड बगरा करनी है सारी चीजे बतारूं साईबर कैफे की जरूद भी नहीं पड़ेगी ठीक है वीडियो को एंड तक देखना बहुती जादा आज की वीडियो हेलफुल होने वाली है सबसे पहले आपको S.O.L. की वेबसाइट पर आना है यह जो वेबसाइट आपके सामने दिखरी है इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यह जो साइट है वहाँ से आप डायरेक्ट भी आ सकते हो साइट पर जैसी आप आओगे आपको थोड़ा से नीचे आने नीचे आने के बाद आपको तीन कैटेगरी मिलेगी जैसे कि आपको दिखरा है U.G.Courses Masters of Administration और नीचे Library of Informative Science तो अब यह Masters की या फिर Informative Science की बात नहीं कर रहे हैं अब यह हम बात कर रहे हैं सरफ अंडर गयुएट courses admission UGSOL वाले तो हम इस पर क्लिक करेंगे इनकी separate वीडियो बनेगी बाकी courses की भी तो उसकी जैसी में बनाऊंगा आपको बता दुगा अब देखो इसको desktop version में करके देख लेना वह ज्यादा अच्छा रहेगा desktop version में साइल चीजा आपको समझ जाएंगी अब आपको करना क्या है देखो यहां से अगर आप पढ़ना चाहते हो फीस वागा कितनी आप डाउनलोड करके पढ़ सकते होगे eligibility यहां से आप चेक आउट कर सकते हो अपने courses की structure यहां से आपको मिल जाएगा इस पर क्लिक करोगे और बगल में यहां पर PDF का option अधा है इस जगहाँ ठीक है हम बात कर रहे हैं admission के तो नीचे सबसे admission form है तो आपको इस admission form के ऊपर जो है 31 अक्टूबर है admission की हो सकता बाद में extend हो जाए मगर extend के उपर मत बैठना admission अभी ले लेना अगर टाइम है तो ठीक है और नीचे आपको दे रखा प्रोग्राम कोर्सी और कोर्सी वाई इनकी फीस दे रखिये किस कोर्सी की कितनी फीस है जैसे कि बीकॉम ओनर्स की चीजार 410 एं बीकॉम की है और 590 तो इस तरह साफ फी स्ट्रक्चर भी नीचे देख सकते हो किस कोर्सी की कितनी फीस है ठीक है यहां पर registration कैसे करना है तो आपके आगे कुछ इस तरह का पेज आएगा अब registration में जो जो चीजे आप से मागी गई है वो carefully आप important instruction है इसको ध्यान से देख लेना सबसे पहले आप जो भी details दोगे वो अपने educational documents के according दोगे registered email address डालोगे आपके वहां पे और जो email address आपका active हो मतलब की active का मतलब होता है जो अभी काम कर रहा हो यूज कर रहे हो आप और उस पर mail वगएरा आ रही हो ठीक है कोई पूराणा मत डालना क्योंकि कोई आपने अपने जो डॉक्यमेंट से वह सारे चेक आउट कर लिए और गोगल क्रोम वर्जन का वेब ब्राउजर आप यूज करना वह सबसे बैस्ट है एडिविशन के लिए अब यहां पर दोखो student registration form नीचे आपको दिख रहा है इसमें भरना क्या क्या है वह मैं आपको बदाता हूं सबसे पहले यहां पर आपको username डालना होता है दोट को मैं लिखूँ है सरफ देवेश मिश्रा ठीक है एड़ दिएड़ दोट को में लिखने की जरूत नहीं है और पहले डी है या फिर मेरा म है आगे तो वह छोटा बनाऊगो ठीक है छोटा लिगना नीचे आपको यहां पर अपना educational name डालना है जो भी आपके educational documents में डे इमेल address यहां email address फिर दुबार आपको वही फिल करना है ठीक है उसके बाद लिखाना नीचे री-enter दा email address यहां पर आपको email address वही फिर दुबार डालना है उसके बाद यहां पर डालना है password minimum six character का यहां पर कोई भी password जो है वह आप create करना चाहते हो वह password डालना और वही password आपक के तीन एक्षर भी ले सकते हो ठीक है यहाँ छे से ज़्यादा होने चीह है नीचे आपको पासवर्ट रिएंटर करना है यह जगा पर पासवर्ट रिएंटर करोगे नीचे मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर को रिएंटर करना है वह मोबाइल नंबर जो यूजेबल हो ब के बाद यहां पर आपको दिख रहा होगा जैसे मैंने सब्सक्राइब करें तो आपके email address पर उसी पर जो आपने email address अभी दिया उस पर एक OTP आएगा OTP फिल यहां पर आपको करना है ठीक के लोग इन करने के लिए OTP फिल करना है capture डालना उसके बाद यहां से आप अंदर जाओगे नीचे submit OTP फिल करके तो यह देख सकते हो मैंने OTP फिल कर दिया अगर आपके में OTP नहीं आता तो नीचे आपको green color कर recent OTP का option दिख रहा है बना लिया तो आपको login करने registration log in आपको कैसे करने को username डालना है यहां पर आपने jo username डाला था जो मैंने डाला था भो डालना है और नीचे password अभी ही आपने create कर रहे है वो डालना है उसके नीचे आपको प्रोग्राम वाइस फीस आपको देखने को मिल जाएगी यह फीस है इसको अगर नहीं पढ़ना जाते इगनोर करो यहाँ पर आपको इंपोर्टन्ट टिक लगाना है जिस पर आपको लगया कि आपने सारा कुछ रेड आउट कर लिया फिर सम्मिट के ओप्शन पर क्लिक कर देना बस सम्मिट पर क्लिक करोगा तो इसके टोटल साथ स्टेप है डिवीशन के तो देखो अब आपके आगे कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा ठीक है अब यहाँ पर फिल क्या क्या करना है मैं आपको फट फट बताता हूँ सबसे पहले आपको परस्ट नेम जैसे देवेश मिश नेम की जरूती नहीं है फिर उसमें उसके बाद यहाँ पर डालना है आपको डेट बर्थ डेट बर्थ आपको चूज करके सिलेक्ट करनी है उसके नीचे आपको डालना है जैंडर मदर्स नेम और नीचे आपको डालना है फादर्स नेम ठीक है जैंडर सिलेक्ट कैसे चोटी चोटी डॉट्स लगे हैं ध्यान से देख लो ठीक है इस पर आप क्लिक करोगे तो यहां से category SCOBC जो भी है वो आपको चूज करना है नीचे आपका blood group है यहां से आपको blood group चूज कर लेना है उसके बाद यहां पर marital status तो यहां से चूज कर लेना married and married divorce जो भी है उसके नीचे person with disability applicable यहां पर अगर आपके कोई disability है hand factor है कुछ भी है तो यहां से आप वो भी चूज कर सकते हो yes यह नो ठीक है mobile number डाला है यहां से आप चूज कर सकते हो nationality के वो डाली है यहां से आप चूज कर लेना उसके बाद address आए नीचे आपकी address line दे रखी है address line दो है इसमें आपको दोनों में address आधा इसमें डालना हाफ इसमें डालना नीचे city और pin code और state डाल देना है ठीक है यह साई चीजे fill out करने के बा बहुत ज्यादा important है क्योंकि guys अगर आप पैसे payment कर रहे हो अगर आपको in case registration cancel कराना या रिफंट चीए तो आपके bank में पैसे वापस एक महीने का time होता उसी में आपको refund मिलेगा वर्ना नहीं मिलेगा admission cancel पे तो उसी एक महीने में refund आपको वापस आएगा आपके banks में तो details मे यहां से डालना क्योंकि बहुत ज्यादा information होती है अच्छी होती है ठीक है उसके नीचे लिखा income status आपको डालना यहां पर do you belong to party of poverty line poverty line मतलब होता है गरीब रिखा जो होती है उसके अंदर आते हो नहीं आते वह सारी चीए employment status यहां से select करना इसी जगह से select करके डाल सकते हो employee हो unemployee हो defense employee हो यह फिर family income कितनी है वो सारी आपको डालनी है family income annual डालनी है आपको ठीक है यहां पर less than कितनी है more than कितनी है वो डाल सकते हो तो आपको annual income की according डालना है annual mostly 1,000,000 है मेरी तो मैं 1,000,000 डालू ठीक है उसके नीचे लिखा available fees concerns ठीक है उसके नीचे लिखा है needs no needs financial assistance मतल computer knowledge है use of internet computer at home stream कौन सी है stream select करनी है तो सारी चीज़े आपको इनके through select करनी है side में ठीक है इनके through आप सारी चीज़े fill up कर रहोगे उसके नीचे लिखा है last way your preference need to study material please tick yes below item यहाँ पर आपको किसी एक item को चूज करना है preference को तो यहाँ से जैसे आप click करोगे आपे soft copy hard copy दो आएग अगर आप hard copy लेता हो तो उसके लिए तो अगर आप hard copy लेता हो तो hard copy लेता हो hard copy के लिए आपको को क्लिक करना है yes no पर ठीक है yes no आपकी जो book bank facility अवे लेवल है या निया सारी चीज़े fill out करने के बाद submit पर क्लिक करना है तो friends चारी जिए भर जाने के बाद submit के ऊपर याप सम्मीट के ऊपर क्लिक कर रहा है इस तरह से आप踏 समिट के ऊप्षिंपर क्लिक करोगेए तो जैसे आप उपको क्लिक कर ओगे आपको यह देख सकते हो आपने जो जो डिटे rooting डालिया आपने डिटे डालिया यह गलेट डालिए एक बार आप चैक आउट भी कर सकते हो सारा ठीक है चैक करने के बाद आपको तीन ओप्षिन में लेंगे प्रिव्यू वापस जाने का एडिट का यह नेक्ट का नेक्ट का नेक्ट मतलब सेकिंड स्टेप पर आ जाओगे तो अगर आपको चैक करना कोई गलती हो गई तो आगे अगर आप ठीक बना चाते को आगे पर सेकिंड स्टेप में यहां पर आपको डालना है यहां पर आपको डालना है इसमें आपको 12th Class की बोर्ड डिटेल से डालनी है ठीक है तो आपको कह डालना है Select Class 12th Board Name Board Name में जो आपका नाम था Capital था चोटा बढ़ा वो आपको यहां से आप सिलेक्ट कर सकते हो कौन सा बोर्ड था आपका CVSE था अधर्स था नैशनल एज्योगेशन था दोनों में से जो भी था Central Board of Education वो डाल दो उसके निचे आपको अपना Enrollment Number डालना है जो कि आपके 12th के उसमें Admit Card में होता है ठीक है तो वह आपको यहां पर फिल कर है और यह मेरा Role Number जो है Enrollment Role Number डालना है तो यह मैं डाल देता है एक मिनिट तो यह मैंने अपना Enrollment Role Number डाल दिया है उसके बाद आपको Submit पर क्लिक करना है इस जगह पर है ठीक है सारी चेक करने के बाद Enrollment Number पगएरा इस पर Submit पर क्लिक करोगे तो आप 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 गए आपने Examination Details डालनी है जैसे कि आपका Result Status का है तो Result Status का है यहां से आपको Select करना है इस जगह से तो यहां पर जैसे सब करोगे Pass हो या फेल हो आपको यहां से Choose करना है Board Roll Number डालना है यह पर आपको Board Roll Number कौन सा यह्रफ पासिंग कौन से साल पास किया वो डाल दोगे नीचे उसके बाद subject taken in board examination आपने कौन सा subject चूज गया था आपको वो डालना है ठीक है यहां से आपको click करना इस जगह तो यहां से आपने accountancy क्या ले रखा था chemistry तो मैंने account से रखा था वो डालना है यहां दो फुलत कर दो है उसके बाद best FOR का आपके marks लगते हैं आपको पर्ता होगा maximum marks of four subject यहां पर आपको maximum marks जिस subject में रखा रख आ कर दालना है maximum marks obtained and subject one ठीक है वो जो maximum marks आपको मिले हैं subject का नाम और यहां के subject के marks आपको डालने है एक में आपको marks डालने है maximum एक में आपको मिनिमें ठीक है उसके नीचे आपको डालना है select the subject studied कौन से subject आपने study करा था तरीक है तो यहां सब डाल सकते accountancy English Hindi तो मैंने फिर से accountancy चूज कर ले रही है तो यहां पर एक बार और आपको मैं चूज कर चुका हूं तो यहां पर दूसरा subject चूज करना है नीचे आपको यहां पर कोई दूसरा करना है जैसे कि मानलो मैं हिंदी चूज कर लेता हूं ठीक है यह मैं English चूज कर लेता हूं तो English मेरे कितने marks आए हैं तो यहां पर आपको डाले हैं English में जो marks आए हैं Best 4 के marks ले रहे हो उसके नीचे फिर आपको यहां पर कोई कोई दूसार subject चूज करना है इस जगह यहां पर आप फिर से कोई subject चूज करोगे जैसे कि मैंने history ले लिया history में कितने marks हैं तो वह आपको यहाँ पर डालने हैं यहाँ पर लगाए maximum marks of subject 3 and marks obtained in subject, कितने marks आए हैं और कितने marks maximum आए हैं ठीक है वो दोनों डालने हैं उसके बार नीचे आपको सब्जेक्ट और सेलेक्ट करने हैं इसी तरह से आपको नीचे subject डालने हैं पांच सब्जक्ट टोटल आपके लिए ठीक है तो एक बार और और फिर एक बार और और फिर एक बार और तो टोटल पाच्छे हो गए शायद गिंद ले ना उसके नीचे आपके class 10th के details है class 10th आपने select करना कौन से year में pass कर रहा था type of school स्कूल कौन सा था cbsc था cbcs था तो यहां से आप वह भी सेलेक्ट कर ले तो गवर्मेंट था यह केंद्रिय था qualification examination center वगयरा जो आपको बढ़ा था वह आपको डालना है उसके बाद नीचे लिखा है कि क्वालिफिकेशन examination state क्या है ठीक है तो आपको डेली डालना है नौय डालना है वह आपको डाल सकते हो जहां पर आपने जगह अग्जाम दिया था बोर्ड नेम क्या था वह आपको नेम यहां से चूज करना है सेंट्रल बोर्ड होता है जासे cbse तो यहां से आप चूज कर सकते हैं उसको मान लो मैंने बोर्ड फ्कूल एजुकेशन हरियाना चूज कर रहा है ठीक है उसके बाद नीचे आपको अपना डालना स्कूल या कोलेज का नेम या फिर उसका एडरस तो नाम डाल देना हो ज्य देखो additional details में name of school last attended आखरी school कून सा था जो अपने अटेंड कर रहा था वो डालना है school की location क्या थी वो डालना है location यहां साइड में से चूज कर सकते हो NTC Delhi अधर ठीक है उसके बाद नीचे आपको डालना है medium of study कौन से medium अपने study करी थी English medium है Hindi medium उसके according आपको judge करेंगे ठीक है तो वो डालना है ठीक है उसके बाद नीचे आपको लिख रहा है have you studied any of these languages in languages में से आपने कोई language पढ़ी है तो yes पर टिक लगाना बढ़ना no जैसे English में पढ़ी है तो टिक लगाएंगे yes के उपर टिक कर दो उसके बाद यहां पर लिखेंगा English subject study up to English कब तक पढ़ी है आपन को no कर देना यह भी मैंने नहीं पढ़ा यह नहीं पढ़ा तो यह सारी आप कर देना अगर आपने नहीं पढ़ा दो ठीक है यहां से आप चूस कर लाएं फिर उसके बाद आपको submit को option पर क्लिक करना बस यह यह वाला step भी हो जाए complete तो यह सारी फिल करने के बाद इस पर submit प कर यह वह सारी आपको दिख रहे है आपने जिस subject में जितने marks वगरा फिल करें देखो यहां पर आपको दिख रहे होंगे ठीक है मैंने जिस subject में जितने डाले एक्जामपल के लिए मैंने डाले मेरी एक्शूल में सब कुछ नहीं तो बस वाल फिल अप करके आपको समझा र करके हो अब यहां से अपसे पूछ रहा है कि आपका प्रोग्राम कौन सा है आपका जो प्रोग्राम है वह आपको चूज करने वाले है तो यहां से अप से लेक्ट कर सकते हो इस पर क्लिक करोगे तो मैं चूज करने वाला हूँ become ownership बीकॉम औरस मैंने लिया है नीचे लिखा Medium of instruction में लिखो आपको English की आपको English में सारी instruction दी जाए ठीक है यहां पर लिखाए रिलिजियन नौर्थ कोड अकेडमिक कलेंडर यहां से आपको नौर्थ लिजियन सेंटर यह एक ही आपको चूज करें रखना है उसके बाद आपको submit पर क्लिक करना है तो इस पर मैं submit कर देत आपको अपना course selection करना है अब जो आप course लेने वाले वाले वह चीज़ ठीक है become owners के जो course है उसके अंदर यहां पर लिखा है course code देख सकते हो credit वगएरा ठीक है यह सारी चीज़े मगर यहां पर आपको आपको फिल कुछी नहीं करना है बता मों क्या फिल करना है यहां पर आप कि इंवेसर कोईस अच्छा लगता है वो ले लो तो principle of microeconomics में को best लगता है तो मैंने यह चूज कर लिया तो यह मैंने ले लिया ठीक है skill enhance course में आप कौन सा लेना चाहता है यह यह एक book है जिसमे choice होती है तो वह आप क्या लेना चाहोगे तो देखो इसमें हम बोलेंगे कि by finance of everyone यह book डाल देते है ability ACC subject is में आपको choice नहीं मिले कि आपको यह लेना है value addiction में चाहर कोर्स है चाहर में से आप कौन सा लेना चाहते हो इन चाहरों में से तो मेरे को ज्यादा रचा लगेगा अगर इन में से लेना हो या तो यह या तो यह तो मैं दोन में से कोई से चूज क कर लिए उसके बाद निचे submit option पर click कर देंगे यहाँ पर edit में को कुछ नहीं करना है सारा ठीक है अब हम कर देते है next edit करना अप edit कर सकते हो यह देख सकते हो अब यहाँ पर आपको main चीज आ गए यह main चीज क्या है देखो यहाँ पर आपकी photo signature आपके documents upload करने है online आप कैसे upload क देखो पहली चीज तो passport size photo में सारे candidate अपने documents upload करेंगे जिसकी minimum file size 10kb होना चीए एक चीज और बता दू प्ले स्टोर पे काफी सारे app है जहां से आप अपनी file को minimize कर सकते हो अपनी file को छोटा कर सकते हो और maximum file size होना चीए 200kb कोई भी आप photo अगरे डालो 200kb महां से आपको ड signature कैसे डाले है हम लिखेंगे select file पे click करेंगे पहले आपको कागेच पे signature कर लेने है उसकी photo ले लेनी है 200kb में उसको decrease कर लेना है अब यहां से मेरे को अपनी photo upload करनी है files में जाँगा files में जाने के बाद यहां से मनलो मेरी photo उपर first वाली यह है तो मेरे को यह डाल देना है य उसके नीचे आपको डालना है यह पे signature of candidate अपने signature डाल दीया signature यह पर यहां पर आपको डालना है 12th क चलस का Certificate यहां पर देख सकते हो एड्रस प्रूफ क्या है वह आप अप्लोड कर सकते हो बिजली का बिल या फिर राशन कार्ड वगएरा उसके निचे सिटीजन शिप आप इंडिये नहीं हो उसकी क्या प्रूफ है तो आपको डालना है अपको डालना है क्लास 12 में अगर कोई हो या 10 में उसके नीचे आपको इंकम सेटिपिकेट अकर है डायलक्स से अगर माल लो डायलकís से कम है तो आपको इंकम सेटिफिकेट दिखाना पड़ेगा ड mosquito से जादा तो इन आपको नहीं दिखाना पादेगा तो उसके के बाद यहां पे अप्लोड कुछ नी करना है तो झां नीचे अब्ती इंMे डाल दिया तो आपको इसको next के ओपर click कर दिया next option पे आप आजा हुए so friends documents select कैसे करें तो भी मैं आपको सिखा देता हूँ और यह पर select file option दिख रहा होगा आपको select file पे click करना है files पे जाना है जहां भी आपके documents वगहरे रखे हुए फोड़ा से नीचे आना है जो भी मेरे documents है यहां से मैंने यह file चूज करी यह दो को आगया upload option start upload start upload है और यहां पे लिखाए cancel अगर आप cancel करना चाहते हो गलती से कोई और आपने select करें तो cancel कर देना वरना start upload पे click कर देना upload होना start हो जाएगा यहां पे start upload का option शाहरा पे to call YouTube तो मैं यहां पे click करते हो start uploading तो यह पे लिखाए invalid format upload है यह start upload start upload start upload तो इस पे आप जैसी click करोगे इस तरह से upload आपको कहने है start upload इस ब्लू कले कहा इस पे मैं click कर रहा हूँ तो यह upload हो रहा है मेरे documents start upload स्टार्ट अप्लोड तो यहां पर मेरे एक लास्ट उक्यूमेंट है स्टार्ट अप्लोड मैं एक्जाम्पल के लिए आपको शिखा रहा हूँ इस तरह से आपको करना है खुद बैठे बैठे गर पर इस्टेशन करवा सकते हो बाहर साइबर के फिवे जाओगे 200-300 रुपय आपको चेखा देने का कोई फायदा निया यह सारे अप्लोड होगा इसके बाद आपको नेश्ट पर क्लिक कर देना है यह हो गए मेरे ठीक है आप देख सकते हो आपने जो जो डॉक्यूमेंट डाले हो यहां पर चेक आउट कर सकते हो आपको देखना आपको व्यूपर करन आपको व्यूपर क्लिक करोगा आपको वही डॉक्यूमेंट खुल किया जाएगा एक बार आप चेक जरूर कर लेना अब आपके नेक्स्ट के ओप्शन पर क्लिक कर देते हैं हो फ्रेंट तो वह सारी चीजे सम्मिट होने के बाद आपके सामने कुछ फाइनल रिव्यू इस सारी छीजे ठीक हैं तब इसको प्रेविू पर तब किलिक करना नीचे आपको जगह जगह पर यह यह येलो करना का tut दो मिल रहां है को मतलबा होता कर आपको किसी सेच्टिन में दिक्कत लगती है तो मोडिफाइय पर क्लिक कर के आप अपने डीटेल्स folie या फिर जो गलती कुआ है उसको ठीक कर सकते हो ठीक है यहां पे भी नीचे आपको edit Correct! का option मिल रहा है तो भाई बार बार EDIT CANT тीए जाता है कि आप के इसको edit कर लो यहा पर आपको print the page का option मिल रहा है इस पर क्लिक करके इसका print out लेकर रह सकते हो पहले print out cyber cafe कर रहे हैं खुद कर रहे हूं print out लेके रख लेना है scan करके ताकि आपको proof रहे कि आपने सारी details fill करी है फिर आपको next के option पर click करना है next पर जैसे हम click करेंगे आपके आगे कुछ इस तरह का पोर्टल आएगा जो कि last portal और सबसे ज़्यादा important portal आएगा अब इस पोर्टल में आपको अपनी fees पे करनी है examination जो होती है देखो examination fees जो है admission fees वो कैसे पे करनी है आपके course के coding होगी तो मैंने चूना था बीकॉम ओनर्स तो बीकॉम ओनर्स की जो मेरी fees है वो 7220 रुपे बन रही है ठीक है अब कुछ modify नहीं करना तो भाई मैंने सारा देख लिए ठीक ठीक सारा ठीक है अब यहाँ पर आपको नीचे दिखरा हुआ इस पर आपको क्लिक करना है इसका मतलब है आपने अप सारी चीजे देख लिए है दुबारा से चेक कर लिए ठीक है यहाँ पर हम कर देते हैं accept payment ओके तो देखो अब हम आगा है payment के section पर यह मेरा payment है आप dashboard पर आदेंगे यहां से यह आगे है पेंडिंग अब हमारी भी पैंडिंग है हमारी जो फीस पैंडिंग है तो देखो यह फीस को अप्शन आगया continue करने पे ठीक है तो टोटल अमारूट है 7.40 यहां पर लिखा है payment gateway is closed जो आपका payment section है वो अभी cyber cafe सकते हो या आप खुद कर सकते हो फोर्म मेंली यही था कि फोर्म को कैसे फिल अप कर रहा जाता है तो देखो फोर्म के साथ step जो मैं आपको सारे बताए साथवाश step है आपका payment का जो अभी आनी रहा है यहां पर शोनी कर रहा है payment आपको करनी है वैसे भी वह मैं दिखांगा नहीं आपको तो फोर्म फिल अप करना वह हो चुका है आपका I hope वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना वीडियो को चैनल को करना वीडियो के लिए किसी का कोई डाउट रहा जाए इसमें भरते भरते फोर्म में कोई गलती हो जा तो अच्छी चलने चाहिए नहीं होना चाहिए बीच में अगर पेमेंट अटक गई तो बहुत बुरा हो जाए ठीक है पेमेंट डिफंट ऐसे नहीं मिलेगी जब तक वहां भी नहीं पहुची तो देखो पेमेंट करते समय बी केरफूल और आई होप वीडियो चे लगए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना एस वैल के रिगार्डिंग सारी अपडेट चैनल एक्स्प्रेंट पे आपको मिलती रहेगी ऐसी प्रोसेस वाली वीडिय वो भी आपको देखने को मिलेगी मैं भी लूँ आपको देखने को मिलेगी मैं भी लेते नहीं थैंक यू